दोस्तों, बूम फ्लावर अल्ट्रा का उपयोग कैसे करना है, कितना डोज देना है, कितने समय बाद देना है, और एक ऐसा तरीका बताऊंगा, अगर उस तरीके से अगर बूम फ्लावर अल्ट्रा आप उपयोग करते हो तो आपको बहुत ही शानदार और ज़बरदस्त रिजल्ट मिलेगा अगेती फसल में। और कौन-कौन सी फसल में इसका उपयोग करना है यह भी इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा। नमस्कार किसान भाइयों, मैं रतन कोली रतन एग्रीटेक यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और रतन एग्रीटेक चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। किसान भाइयों, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि बूम फ्लावर अल्ट्रा में कंटेंट क्या आता है उसके अंदर। तो दोस्तों, उसमें आता है नाइट्रोबेंजीन बीस परसेंट डब्ल्यू डब्ल्यू। जब हम फसल पर उसका छिड़काव करते हैं तो वह पत्तों के थ्रू पौधों की जड़ों तक पहुंच जाता है और फिर पूरे पौधे में पहुंच जाता है और पौधे की विकास क्षमता है उसको बढ़ा देता है। बूम फ्लावर अल्ट्रा के उपयोग से हमें फसल में फ़ायदा क्या होता है, लाभ क्या मिलते हैं। तो सबसे पहला लाभ आपको बता दूं कि जब हम इसका छिड़काव करते हैं फसल पर तो पत्तों के थ्रू यह जड़ों तक पहुंच जाता है। उसके बाद जड़ों में कोई गांठ वगैरह होती है पौधे की तो वो हट जाती है और जड़ों का विकास होता है और जड़ें ज़्यादा एरिया में फैल जाती है, मतलब अधिक क्षेत्र में फैल जाती है। इससे पौधा ज़मीन से अधिक मात्रा में पोषक तत्व और पानी ग्रहण करने लगता है और पौधे का विकास अल्टीमेटली अधिक और सामान्य की तुलना में तेज़ी से होता है। जड़ों का विकास सही होने से और अधिक क्षेत्र में फैलने से दोस्तों पौधे पर नई टहनियाँ अधिक निकलती है और नई शाखाओं का अधिक विकास होता है। इससे पौधे पर ज़्यादा फूल आते हैं और ज़्यादा फल बनते हैं। जो किसान भाई बूम फ्लावर अल्ट्रा का उपयोग करता है उनको मुख्य फायदा ये होता है कि अगर उनके फसल पर फूल जड़ने की समस्या है वो बिल्कुल ठीक हो जाती है। मतलब किसान भाइयों की फूल ड्रॉपिंग की समस्या बिल्कुल ही समाप्त हो जाती है। बूम फ्लावर अल्ट्रा का लास्ट और अंतिम फायदा कि जिस फसल पर हम इसका छिड़काव करते हैं उसमें फल के बड़े होने का समय फास्ट होता है, मतलब सामान्य की तुलना में अधिक तेज़ी से फल इसमें बड़ा होता है। किसी भी फसल पर हम इसका छिड़काव करते हैं तो फल जल्दी से बड़ा होता है दोस्तों। इससे हमारा फल जल्दी मार्केट में पहुंच जाता है और हमें बाज़ार में अच्छे भाव मिल जाते हैं और किसान भाइयों को इससे अच्छा मुनाफा होता है। बूम फ्लावर अल्ट्रा का हमें किस किस फसल पर उपयोग करना चाहिए, तो किसान भाई आपकी जानकारी के लिए बताना चाहता हूं कि जिस फसल पर फूल खिलते हैं उन सभी फसलों पर बूम फ्लावर अल्ट्रा का हम उपयोग कर सकते हैं और इसके उपयोग से हमें अच्छा लाभ होगा। फसल में 15 से 20 परसेंट अधिक उत्पादन होगा। दोस्तों, मुख्यतः पपीता जैसी फसलों पर अगर हमने इसका छिड़काव किया तो इसके बहुत ही शानदार और चौंकाने वाले रिजल्ट मिलते हैं। तो एक बार ज़रूर उपयोग कीजिएगा। जो किसान भाई पपीता की खेती कर रहे हैं वह बूम फ्लावर अल्ट्रा का ज़रूर उपयोग करें, एक बार फसल पर उसका छिड़काव करें और उसका नतीजा देखें आप। अब दोस्तों हम ये जान लेते हैं कि इसका उपयोग कैसे करना है, कितने समय अंतराल पर करना है और इसका डोज कितना देना है। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं फसल पर जब भी फूल आपको दिखे तब पहला डोज देना है तीस एम एल पंद्रह लीटर पानी में, दूसरा डोज देना है पंद्रह से बीस दिनों दिनों बाद चालीस एम एल पंद्रह लीटर पानी में और तीसरा डोज देना है पचास एम एल पंद्रह लीटर पानी में।
उसके बाद डोज बढ़ाना नहीं है, फिर पचास एम एल पंद्रह लीटर पानी में तीसरा डोज के बाद चौथा डोज पांचवा डोज दे रहे हो तो पचास एम एल पंद्रह लीटर पानी के हिसाब से देते जाइएगा। और दोस्तों इससे आपको बहुत ही शानदार और ज़बरदस्त रिजल्ट मिलेगा और आपकी फसल में पंद्रह से बीस परसेंट उत्पादन में वृद्धि होगी, आपका अधिक उत्पादन होगा। और दोस्तों जो मैं मैंने आपको अभी विधि बताई, जो तरीका बताया, वह पाँच से छः साल से मैं उपयोग में कर रहा हूँ। इस तरीके से उपयोग में करने से बूम फ्लावर अल्ट्रा के हमें फसल पर शानदार और इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है और इसका पूरा रिजल्ट हमें देखने को मिलता है। अगर आप तीस एम एल डोज पहला दे रहे हो, उसके बाद तीस एम एल दूसरा दे रहे हो, चौथा दे रहे हो, तो उससे अधिक हमें फ़ायदा नहीं मिलता है और इसका हमें अधिक लाभ नहीं मिल पाता है। अगर किसान भाई वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और रतन एग्रीटेक चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।